हेलो गाइस, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और साथ ही कमोडिटीज के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 12 September 2023 को यानी कि ट्यूसडे को कौन सा डाटा आ रहा है और क्या इंपैक्ट पड़ रहा है उसका कमोडिटीज और फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला है क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस से रिलेटेड यहाँ पर, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर। तो सबसे पहला जो डाटा यहाँ पर जो कि इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर आने वाला है वो आ रहा है यहाँ पर 11:30 AM पर, और जो इम्पैक्ट पड़ेगा डाटा का वो पड़ेगा GBP USD के ऊपर, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो ब्रिटेन का डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर ब्रिटेन का जो करेंसी है GBP और USD, ये करेंसी पेयर है, इसके ऊपर जो है डाटा का इम्पैक्ट पड़ने वाला है। और यहाँ पर जो डाटा आने वाला है वो है एवरेज अर्निंग इंडेक्स का, और इसके साथ ही दूसरा डाटा सेम साढ़े ग्यारह बजे GBP USD के ऊपर जो इम्पैक्ट डालेगा, ब्रिटेन के का ही डाटा आ रहा है, वो है क्लेमेंट काउंट चेंज। और साथ ही तीसरा अनएम्प्लॉयमेंट रेट का डाटा भी यहाँ पर आ रहा है। तो ये तीन डाटा आ रहे हैं एक ही टाइम पर, तो इम्पैक्ट ज़रूर पड़ेगा यहाँ पर। तो साढ़े ग्यारह बजे आप ज़रूर नज़र रखिए GBP USD के ऊपर, आपको यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। और सेकंड जो डाटा है वो आ रहा है 12:30 PM पर, और इसका इम्पैक्ट पड़ेगा EURUSD के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर जो है डाटा आ रहा है वो स्पेन का CPI का डाटा आ रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है CPI का डाटा, इन्फ्लेशन का डाटा, क्योंकि इसी डाटा के ऊपर चीज़ें निर्भर करती हैं कि इंटरेस्ट रेट कितना होगा, बढ़ाया जाएगा या कम किया जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा होता है और इसका इम्पैक्ट ज़रूर पड़ता है क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज में आता है स्पेन, तो इसलिए EURUSD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ने जा रहा है। 2.3 ये पिछली बार था और यहाँ पर 2.6 ये होने की उम्मीद है, मीन्स यहाँ पर बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ता है तो EURUSD भी बढ़ सकता है, अगर ये 2.3 से कम आता है तो EURUSD भी नीचे की ओर को गिर सकता है। और दोस्तों अगर आपने अभी भी एक्सनेस पर अपना forex trading अकाउंट ओपन नहीं करा है तो जल्दी से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां पे सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और अपना एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। मैं पर्सनली भी इसका यूज़ करता हूं, इसलिए मैं आपको भी रेकमेंड करता हूं। और जिस टाइम ये डाटा आते हैं उस टाइम बहुत ही अच्छे मूव हमें देखने को मिलते हैं, तो आप जरूर ओपन कीजिए। और साथ ही मनी कैसे ऐड करते हैं, विड्रॉ कैसे करते हैं, और साथ ही पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होते हैं, और step-by-step कैसे अकाउंट ओपन करते हैं, सारी की सारी वीडियोस आपको यहाँ पर ऊपर आई बटन में मिल जाएंगी। आप उन वीडियोस को देखिए और उनकी हेल्प से आप ट्रेडिंग की शुरुआत कीजिए। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मनी जो विड्रॉ होती है वो बहुत ही ईजी तरीके से बैंक टू बैंक होती है और कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आती है और कंपनी डायरेक्टली आपके अकाउंट में पैसा नहीं डालती है, तो सबसे सेफेस्ट तरीका है ये और बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है, आप इसका ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और जल्दी से अकाउंट भी ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है वो क्या आ रहा है। तो 2:30 पीएम पर ये डाटा आ रहा है। अगेन जो इम्पैक्ट पड़ेगा वो EURUSD के ऊपर ही पड़ेगा, क्योंकि इस बार जर्मनी का डाटा आ रहा है, Germany ZEW economic sentiment. तो इकोनॉमिक सेंटीमेंट्स का डाटा है माइनस फाइव पॉइंट फाइव से ये माइनस सिक्स पॉइंट टू होने की उम्मीद है, यानी कि घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है तो EURUSD और नीचे यहाँ पर जा सकता है, लेकिन अगर ये बढ़ता है माइनस फाइव पॉइंट फाइव से ज़्यादा आता है तो EURUSD ऊपर की ओर को भी मूव कर सकता है। और दोस्तों आपकी हेल्प के लिए फाइव ई एम ए और E M A plus V WAP की दो स्ट्रेटेजीज हमने बनाई हुई है, वो भी आपको यहाँ पर आई बटन में ऊपर मिल जाएंगी। आप उन वीडियोस को जरूर देखिए। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर वो स्ट्रेटेजीज हैं और वो डेफिनेटली आपकी जो एक्यूरेसी है उसको और भी ज़्यादा इंप्रूव करने में आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे। तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिए दोस्तों। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि 4:30 पीएम पर क्या हो रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर आ रहा है 4:30 पीएम पर, जो कि इंपैक्ट डालने वाला है क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल के ऊपर। तो क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल के ऊपर डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो आ रहा है ओपेक का, ओपेक की मंथली रिपोर्ट, और इसमें ये बताते हैं कि कितनी प्रोडक्शन है, कित-, अगर उनको प्रोडक्शन बढ़ानी है या घटानी है वो भी यहाँ पर बताते हैं। और साथ ही क्या फ्यूचर मींस यहाँ पर अगले आने वाले एक महीने में कितनी ज़्यादा डिमांड बढ़ने वाली है, कितनी ज़्यादा सप्लाई बढ़ने वाली है, कितनी ज़्यादा घटने वाली है, वो सारी की सारी जानकारी आपको इस रिपोर्ट में मिलती है। और इसका डेफिनेटली इम्पैक्ट जो है वो क्रूड ऑयल और यूएस ऑयल पे पड़ता है। अगर पॉजिटिव चीज़ें आती हैं रिपोर्ट में तो पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, अगर नेगेटिव चीज़ें आती हैं तो यहाँ पर नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ सकता है। जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो भी इंपॉर्टेंट डाटा है, 5:30 पीएम पर आ रहा है और इंडिया का डाटा आ रहा है और इसका इंपैक्ट पड़ेगा यूएसडी आईएनआर के ऊपर। तो इस पेयर के ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ेगा क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो इंडिया का सीपीआई का डाटा आ रहा है। यहाँ पर 7.44 ये पिछली बार था, यहाँ पर 7 होने की उम्मीद है, मींस सीपीआई इन्फ्लेशन घटने की उम्मीद है। और अगर ये और घटता है तो यहाँ पर यूएसडी आईएनआर ऊपर की ओर को जा सकता है, और अगर ये बढ़ता है तो ये, अ, यहाँ पर यूएसडी आईएनआर नीचे की ओर को मूव कर सकता है। तो ये डाटा है। और इसके अलावा एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है दोस्तों, वो है 9:30 पीएम पर, और वो है ईआईए का शॉर्ट टर्म एनर्जी आउट, आउटलुक।
तो जो ये डाटा है वो इम्पैक्ट डालता है काफ़ी ज़्यादा क्रूड ऑयल के ऊपर भी, यूएस ऑयल के ऊपर भी और साथ ही नेचुरल गैस के ऊपर भी और XNG USD के ऊपर भी। तो यहाँ पर नेचुरल गैस और XNG USD और यहाँ पर क्रूड ऑयल और साथ ही यूएस ऑयल, इनके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि जो ये शॉर्ट टर्म एनर्जी आउटलुक है इसमें ये बताया जाता है कि कितनी डिमांड है अगले आने वाले महीने तक और कितनी सप्लाई होनी है और शॉर्टेज होने वाली है या फिर सही रहेगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें इस आउटलुक में आती हैं, एनर्जी आउटलुक में आती हैं और इसका इनका डेफिनेटली इम्पैक्ट जो है नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल दोनों के ऊपर ही पड़ता है। तो आप साढ़े नौ बजे इन दोनों के ऊपर नज़र रखिए और साथ ही साढ़े चार बजे भी क्रूड ऑयल के ऊपर और यूएस ऑयल के ऊपर आप नज़र ज़रूर रखिए। और दोस्तों, जिस टाइम ये डाटा आते हैं, ये डाटा जिस टाइम आते हैं उस टाइम बहुत ही बढ़िया मूव हमें देखने को मिलते हैं और उस टाइम आप ज़रूर देखा कीजिए। और जो भी ये डाटा वाली वीडियो है इनको आप डेली देखा कीजिए, क्योंकि इन वीडियोस में आपको जो ये डाटा वाली वीडियो होती हैं इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिलती है जो कि आपकी हेल्प करती है बाकी करेंसी पेयर्स में या फिर दूसरी जो कमोडिटीज़ हैं उनमें ट्रेड लेने की भी, क्योंकि अगर आपके पास नॉलेज होगा कि क्या दिन भर में घट रहा है तो उसके बाद आप जो डिसीजन मेकिंग है वो और भी ज़्यादा बढ़िया तरीके से यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था डाटा जो कि आना है ट्यूसडे को और I hope आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों, जितना हो सके उतना इन वीडियोस को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पर भी जितना शेयर करेंगे उतना ही नॉलेज भी स्प्रेड होगा और साथ ही हमें भी एक मोटिवेशन मिलता है अगर हमारी वीडियोस पे हमें अच्छे रिस्पॉन्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and take care.